कांग्रेस की मोहब्बत की दुकान से अब तक जनता की गाढ़ी कमाई से लूटे हुए 300 करोड़ रुपए से ज्यादा अभी तक बरामद हो चुके हैं। और आप यह जानकर हैरान रह जाएंगे कि लगातार दो दिनों से 46 रुपए गिनने वाली मशीन लगातार रुपए गिन रही है, लेकिन अभी तक टोटल रुपए की गिनती नहीं हो पाई है। अब तक दो दिनों में मात्र 300 करोड़ रुपए की ही गिनती हुई है। 30 अलमारी में ये नोट रखे गए थे और 300 करोड़ रुपए की बरामदगी कांग्रेस के नेता के यहाँ से हुई है, कांग्रेस के राज्यसभा सांसद के यहाँ से हुई है। और इतना पैसा मिला है कि जितना पैसा आज तक आपने कभी सपने में भी नहीं देखा होगा। और हम आगे आपको तमाम बातें बताने जा रहे हैं कि आखिर वो कांग्रेस का वो कौन सा नेता है, राहुल गांधी का वो कौन सा करीबी नेता है जिसके यहाँ से 300 करोड़ रुपए से ज्यादा अभी तक बरामद हो चुके हैं और नोटों की गिनती लगातार जारी है। और ये संख्या यानी कि 300 करोड़ से ज्यादा बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। ये सारी तमाम बातें इस 3 से 5 मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल आपको बताते चले कि दो दिनों से नोट गिनने वाली 46 मशीनें, 46, 1 2 5 10 नहीं बल्कि 46 यानी कि 46 मशीनें लगातार पैसे की काउंटिंग कर रही है, लेकिन अभी तक पूरे पैसे गिनती नहीं हो पाई है। और अब तक जो गिनती हुई है वो 300 करोड़ रुपए की रकम बताई जा रही है। 30 अलमारियों में ये पैसे रखे हुए थे और ये रकम की संख्या बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। आपको बताते चले कि कांग्रेस के राज्यसभा सांसद के यहाँ पर आईटी की छापेमारी में और 10 ठिकानों पर छापेमारी की गई, जिसमें 300 करोड़ से ज्यादा की रकम बरामद की गई है। 46 मशीनें लगातार दो दिनों से नोट गिन रही है। कई मशीनें तो खराब हो चुकी है कि इतना ज़्यादा पैसा काउंट करना पड़ा, जिसके कारण कई सारी मशीनें भी खराब हो चुकी है। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जो जानकारी निकल के सामने आ रही है उसके अनुसार जो बताया जा रहा वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन अब इस पर प्रधानमंत्री narendra modi की भी टिप्पणी आ गई है। प्रधानमंत्री narendra modi ने क्या कहा है वो भी हम आगे आपको बताएंगे। लेकिन आप जरा इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि जो अरविंद केजरीवाल, जो राहुल गांधी, जो Nitish Kumar, जो लालू प्रसाद यादव ईमानदारी का ढोल पीटते हैं, हर मंच से ढोल पीटते हैं, ये लोग अपने आप को गरीबों का मसीहा बताते हैं, इन सब के नेताओं के यहाँ से एक दो पाँच दस करोड़ नहीं बल्कि 300 करोड़ से ज़्यादा की कैश बरामदगी हुई है। और आप इस बात की जरा कल्पना कीजिए कि जो व्यक्ति अपने घर में, अपने ठिकाने में 300 करोड़ से ज़्यादा कैश रख सकता है, उसने आखिर कितने अरबों की प्रॉपर्टी बनाई होगी, कितने अरबों की जमीन खरीदी होगी, कितने अरबों की सोना खरीदा होगा, कितना सारा अरबों रुपया विदेशों में इन्वेस्ट किया होगा, प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया होगा। और सारी तहकीकात चल रही है। और जब पूरी बात हम आपको बताएंगे तब आपको आभास होगा कि आखिर हमारा देश कंगाल क्यों होता जा रहा है, आखिर देश में भुखमरी क्यों है, देश में आखिर इतनी सारी बेरोजगारी क्यों है। इसका सारा का सारा अगर ब्लेम अगर किसी को जाता है तो भारत के नेताओं का जाता है, जो कि जनता की गाढ़ी कमाई के टैक्स का पैसा जो कि योजना मद में जाना चाहिए, जनता की भलाई के लिए जाना चाहिए। एक एक नेता सोचिए कि जो हजारों करोड़ रुपया लूट सकता है, जो 300-500 करोड़ रुपया अपने घर में रखता हो, तो आप देश में कितने सारे ऐसे नेता हैं। तो आप इस बात से जरा समझने की कोशिश कीजिए और जरा कल्पना कीजिए कि देश के नेताओं ने देश का संपत्ति का 65% अपने पास चोरी करके रखा है। इसीलिए तो देश में बदहाली है, इसीलिए तो देश में गरीबी है। और जब यही आवाज़ मनीष कश्यप उठाता था तो उस पर एनएसए लगा दिया गया और आज 9 महीने से वो बेचारा जेल के काल कोठरी में बंद है। फिलहाल मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जो जानकारी आ रही है उसे भी जरा आप जान लीजिए। दरअसल बताया जा रहा कि कांग्रेस के कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू से जुड़े ठिकानों पर छापेमारी में कैश का इतना बड़ा खजाना मिला है कि लगातार तीसरे गिन-, दिन भी गिनती पूरी नहीं हो पाई है और अभी करीब 150 बैग में भरे नोटों का हिसाब लगाना बाकी है। यानी कि आप जरा सोचिए कि 300 करोड़ रुपए की गिनती हो चुकी है और 150 बैग, 1 2 5 10 बैग नहीं बल्कि 150 बैग में जो पैसा है उसकी गिनती होना बाकी है। यानी कि यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि 1000 करोड़ से ज्यादा कैश बरामदगी हो सकती है। वहीं आपको बताते चले कि अब तक 320 करोड़ रुपए की गिनती हो चुकी है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने झारखंड और उड़ीसा में सांसद से जुड़े करीब 10 ठिकानों पर छापेमारी की और बताया जा रहा कि कैश की बरामदगी उड़ीसा के बोलांगीर में शराब कंपनी से हुई है और ये शराब कंपनी जो है माननीय राज्यसभा सांसद का है। सबसे बड़ा शर्म तो तब आता है जब इन चोर चुहार नेताओं के नाम के आगे में माननीय शब्द लगाना पड़ता है। माननीय को भी शर्म आ जाती होगी कि इससे अच्छा तो जानवर होता है। वहीं आपको बताते चले कि एक इनकम टैक्स के अधिकारी ने बताया कि एक सौ छप्पन बैग में से केवल 6-7 बैग की ही गिनती हुई है और इसमें यानी कि 300 करोड़ के अलावा जो एक सौ छप्पन बैग जो अभी गिनती होना बाकी है, इसमें से मात्र 6 बैग की अभी गिनती हुई है तो 20 करोड़ रुपया निकला है। तो आप इससे समझिए कि एक बैग में 4 करोड़ रुपया एक लगभग अप्रोक्स निकल रहा है, तो 150 बैग में जो है सो कितना निकलेगा, इस बात की जरा आप कल्पना कीजिए कि ये रकम बढ़ करके 600 करोड़ भी हो सकती है। वहीं आपको बताते चले कि इससे पहले 300 करोड़ रुपए तक की कैश की गिनती हो चुकी है। वहीं बताया जा रहा कि Baldev Sahu and group of companies के ठिकानों पर छापेमारी के दौरान भारी मात्रा में कैश बरामद किया गया। 500 और 200 के नोटों की गड्डियों से भरे 30 अलमारी को देखकर अधिकारी हैरान रह गए। एक ट्रक में डालकर इस कैश को बैंक तक पहुंचाया गया है और ट्रक भी कोई ऐसा वैसा नहीं, बल्कि बताया जा रहा कि 18 चक्का वाला जो ट्रक जो होता है, जो इतनी ज़्यादा लंबाई में होता है, जिस पर गाड़ी वगैरह ढोया जाता है, उस ट्रक से पैसा ढोया जा रहा है। आयकर विभाग ने झारखंड के रांची, लोहरदगा के अलावा उड़ीसा के संबलपुर, बोलांगीर, टीटीलागढ़, बौद्ध, सुंदरगढ़, राउरकेला और भुवनेश्वर में एक साथ इनकम टैक्स की छापेमारी सांसद महोदय के ठिकानों पर की और सांसद या कंपनी की ओर से अभी तक इस पर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। इससे पहले सुंदरगढ़ के सारगिपली में कुछ घरों और पलासापल्ली में बौद्ध डिस्टिलरी प्राइवेट लिमिटेड पर भी छापेमारी इनकम टैक्स ने की। बौद्ध डिस्टिलरी और बलदेव साहू ग्रुप के बीच पार्टनरशिप भी बताई जा रही है और बताया जा रहा कि पूर्व आईटी कमिश्नर शरद चंद्र दास ने कहा कि ओडिशा में अब तक की सबसे बड़ी कैश बरामदगी है। यही आपको बताते चले कि अब तक यह देश की सबसे बड़ा कैश बरामदगी बताया जा रहा है। अगर टोटल नोटों की गिनती अगर हो जाएगी तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि टोटल रकम की गिनती, कैश की गिनती एक हजार करोड़ के पार जा सकती है। जरा सोचने की बात है कि कोई व्यक्ति एक हजार करोड़ रुपया कोई सांसद अपने ठिकाने पर छुपा करके रखता है, ये जरा हैरानी की बात है। वहीं बताया जा रहा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अधिक-, अधिकारी ने बताया कि नोटों को गिनने में 46 यानी कि 46 मशीनें का इस्तेमाल किया जा रहा था, जिसमें से कई सारी मशीनें, दर्जनों मशीनें नोट गिनते गिनते थक गई और थक करके खराब हो गई। फिर नई मशीनें मंगवानी पड़ी और नई मशीनों द्वारा गिनती की जा रही है। और बताया जा रहा कि दरअसल गिनने में, टोटल नोटों की गिनती करने में अभी कम से कम एक से दो दिनों का वक्त लग सकता है। वहीं प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री narendra modi का भी एक बयान आ गया है और उन्होंने क्या कहा है वो भी जरा आप सुन लीजिए। प्रधानमंत्री narendra modi ने एक्स पर, यानी कि जिसका पूर्व नाम ट्विटर था, था उस पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि देशवासी इन नोटों की गड्डी के ढेर को देखें फिर और फिर इनके नेताओं के ईमानदारी के भाषणों को सुने। जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लौटानी पड़ेगी, यह मोदी की गारंटी है। और दरअसल अब जरा समझिए कि यही राहुल गांधी, यही प्रियंका गांधी, यही सोनिया गांधी या फिर इनके गठबंधन के जो तमाम नेता हैं, लालू प्रसाद यादव हो, हेमंत सोरेन हो या फिर शरद पवार हो या फिर एम के स्टालिन हो, ऐसे तमाम नेता ईमानदारी का ढोल पीटते हैं और इतना ईमानदार ये लोग हैं। अब जरा सोचिए कि जो लोग अपने आप को ईमानदार कहते हैं, इनके घर से जब एक हजार रुपया, सॉरी, एक हजार करोड़ रुपया बरामद कैश होता है, तो जो व्यक्ति बेईमान होगा उसके घर से और ज़्यादा कितना निकल सकता है। और अगर ईमानदार नेता ऐसे होते हैं जो एक हजार करोड़ रुपया जनता की गाढ़ी कमाई के टैक्स के लूटे पैसे से अपने घर को भरते हैं, तो ऐसा ईमानदार नेता देश को नहीं चाहिए और इन लोगों को भगवान को बुला लेना चाहिए, वरना ये देश जो कभी सोने की चिड़िया हुआ करती थी आज कंगाल हो चुका है, खस्ता हाल हो चुका है। और देश की स्थिति तो ऐसी है कि देश में अभी भी 18% लोग भूखे सोने को विवश हैं। किसी के पास घर नहीं है तो अभी ठंड का मौसम है, किसी के पास पहनने के लिए गर्म कपड़े तक नहीं है। लेकिन ये नेता लोग कैसे चोरी चमारी करते हैं, इन लोगों को राष्ट्रीय डकैत घोषित कर दिया जाना चाहिए। आपकी इस मामले पर क्या प्रतिक्रिया है, आप इस मामले पर क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। जुड़े रहे हमारे साथ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर हर भारतवासी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी अब आपकी है, ताकि इन नेताओं का पर्दाफाश हो सके, इन नेताओं की सच्चाई हर भारतवासी तक पहुंच सके। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।